Hello students, this is Sudhir Kumar Jain, welcome you all to the channel Mathematical Pool. तो आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कंपाउंड एंगल का फाइव मार्क्स का क्वेश्चंस, वो भी लास्ट का क्वेश्चंस देखने वाले हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस स्टूडेंट्स को समझने में थोड़ा सा मुश्किल होता है, हो सकता है, ठीक है। तो इसको देखते हैं कैसे करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन का वन बोल रहा है, so that for all real values of x c minus root a square plus b square less than equals to a cos x plus b sin x plus c less than equals to c plus root a square plus b square, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे प्रूव करते हैं वो थोड़ा सा ध्यान में रखना है। देखो यहाँ पर इस टाइप के क्वेश्चन को प्रोसीड करते हैं हम लोग, कंसीडर कर लेते हैं ये जो ए है, ये ए, इस ए और इस बी को हम लोग ऐसे कंसीडर करते हैं, ए इक्वल्स टू, ए को हम लोग कंसीडर कर रहे हैं, let a equals to, a equals to r, r sine theta, r sine theta and b equals to r cos theta, r cos theta, ठीक है। इस तरह से हम लोग एज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो ए कोई भी वैल्यू हो सकता है, उसको हम लोग r, r sine theta and r cos theta में ए बी को लिख सकते हैं, क्योंकि साइन थीटा क्या है, जीरो से लेकर वन तक के बीच का कोई वैल्यू है, ठीक है। एंड are यहाँ पर क्या है, कुछ एक रियल नंबर है, तो उसको हम लोग ए एंड बी को इस तरह से लिख, लिख सकते हैं। अभी देखो क्या करते हैं, a square plus b square, squaring and adding कर देते तो यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा, a square plus b square this is equals to r square, देखो कॉमन आ जाएगा यहाँ से भी, r square sine square theta plus r square cos square theta right side में आएगा, that is r square common आएगा। यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं sine square theta plus cos square theta, ठीक है। अब यहाँ से ये तो वन के इक्वल आ जाएगा, this is equals to one. यहाँ पर हमें क्या मिल गया, आर स्क्वायर का वैल्यू हमें क्या मिल गया, r square equals to a square plus b square, ठीक है। यहाँ पर हमें ये वैल्यू मिल रहा है आर स्क्वायर का। अब आर का वैल्यू हमें निकालना है, तो आर इक्वल्स टू क्या मिल जाएगा, root a square plus b square, ठीक है, ये हमें मिल गया। अभी देखो हम लोग क्या करते हैं, a cos theta, a cos x and b sine x, इसको हम लोग लिखने की कोशिश कर रहे हैं। देखो यहाँ पर now a cos x, a cos x plus b sine x, b sine x, इसका वैल्यू हम लोग लिखने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या आएगा, ए के प्लेस पर हम लोग किससे रिप्लेस कर देंगे, जो हमने लेट किया है आर साइन थीटा, तो यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा, r sine theta and cos x के प्लेस पर तो कॉस एक्स ही है, कॉस एक्स प्लस बी के प्लेस पर हम लोग रिप्लेस किससे करेंगे, आर कॉस थीटा से, आर कॉस थीटा से, एंड साइन एक्स तो है ही साइन एक्स। अब देखो दोनों में से आर हम लोग कॉमन ले सकते हैं, दोनों में से आर कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, sine theta, sine theta cos x, cos x plus cos theta sine x, cos theta sine x, अब देखो ये सबसे बेसिक वाला जो फॉर्मूला है इस चैप्टर में हमने सीखा है, किस चैप्टर में, कंपाउंड एंगल्स में क्या सीखा था, साइन, क्या सीखा था, sine A cos B plus cos A sine B, this is equal to sine A plus B का फॉर्मूला होता था। तो यहाँ पर क्या लगा देंगे, आर, यहाँ पर sine theta plus theta plus theta plus क्या हो जाएगा, एक्स। ठीक है, अब देखो हम लोग क्या बोल सकते हैं, साइन, साइन का जो वैल्यू होता है वो किस रेंज में होता है बताओ। साइन एक्स का जो होगा यहाँ पर वैल्यू, साइन ए का वैल्यू किस रेंज में होता है, वन से लेकर के, वन से लेकर के या फिर माइनस वन से लेकर के वन के रेंज में होता है। चाहे ए एंगल ए का वैल्यू कुछ भी हो, लेकिन साइन ए का जो वैल्यू होगा वो माइनस ए से लेकर ए के बीच, सॉरी माइनस वन से लेकर वन के बीच में ही आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, that implies minus one less than equals to sine A, मान लेते हैं ए के प्लेस पर हम लोग थीटा प्लस एक्स से रिप्लेस कर देंगे, theta plus x, this is less than equals to one. ठीक है, अब क्या करते हैं, यहाँ पर देखो आर है, आर है ना, मतलब हमें ये वाला चीज़ प्रूफ करना है, ये जो दिया हुआ A cos x plus B sine x, लेकिन A cos x plus B sine x को हमने कैसे निकाल लिया, आर के टर्म में निकाल लिया है, आर एंड थीटा के टर्म में यहाँ पर निकाल लिया है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, आर से अगर मल्टीप्लाई कर देते हैं इस इनइक्वालिटी को, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, minus R less than equals to R sine theta plus x less than equals to, less than equals to क्या आ जाएगा, आर। ठीक है, यहाँ तक। अब देखो बीच वाले में यहाँ पर क्या है, बीच वाले में यहाँ पर एक सी ऐड हुआ है, तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर हर जगह पर सी ऐड कर देते हैं। ठीक है, सी ऐड कर देते हैं, इस इनइक्वालिटी में हर जगह सी ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा हमें, C minus R this is less than equals to, ये क्या मिल गया। अब ये ठीक है, चलो एक स्टेप ऐसे ही कर लेते हैं, R sine theta plus x plus C less than equals to C plus R. ठीक है, अब आर के प्लेस पर हम लोग किससे रिप्लेस कर दे रहे हैं, आर के प्लेस पर हम लोग रिप्लेस कर दे रहे हैं root A square plus B square से। देखो यहाँ पर आर के प्लेस पर हम लोग रिप्लेस कर सकते हैं root A square plus B square से, तो हमें क्या मिल जाएगा, C minus root A square plus B square. ठीक है, लेस देन इक्वल्स टू, अब देखो R sine theta plus x, इसका वैल्यू हम लोग डायरेक्टली यहाँ से पुट कर लेंगे। ठीक है, ये जो हमने निकाला था इसका वैल्यू क्या था, ये वाला, ये वाला वैल्यू देखो ये किसके इक्वल है, ये वैल्यू इक्वल है इसके, तो इस वैल्यू के को हटा करके हम लोग क्या लिख सकते हैं, a cos x plus b sine x लिख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, a cos x plus b sine x, sine x, ठीक है, प्लस सी, और साथ में यहाँ पर क्या है, less than equals to c plus root a square plus b square, ठीक है। ये देखो जो हमें प्रूफ करना था वो हम लोग प्रूफ कर चुके हैं, यही हमें प्रूफ करना था और देखो यही हमारा प्रूफ आ चुका है। C minus root a square plus b square less than equals to a cos x plus b sine x plus c less than equals to c plus root a square plus b square, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आने के फुल चांस होते हैं, यहाँ से एक, एक न एक ऐसा क्वेश्चन आता ही है, ठीक है। तो इसको बहुत अच्छे से ध्यान से करना है। क्या है इस क्वेश्चन में, बहुत कुछ नहीं है, सिंपल सा है। क्या करना है, a cos x plus b sine x, इसको क्या करना है, कन्वर्ट करना है, या तो कॉस में कर लो या तो साइन में कर लो। हम लोग साइन में कर लिए हैं यहाँ पर, अगर कॉस में करना होता तो हम लोग क्या लेट करते हैं, यहाँ पर ए को लेट कर लेते हैं आर कॉस थीटा, ए को क्या लेट कर लेते हैं r cos theta, and B को लेट कर लेते हैं आर साइन थीटा। देन यहाँ पर क्या मिल जाता हमें, r cos theta minus x मिल जाता, r cos theta minus x मिलता। फिर भी हम लोग ऐसे ही कर सकते थे, ठीक है, लेकिन हमने यहाँ पर साइन में कन्वर्ट कर लिया। एंड यहाँ से देखो आर का वैल्यू कितना सिंपली हम लोग निकाल सकते हैं, आर का वैल्यू निकाल लिया, ठीक है, और यहाँ पर पुट कर दिया। इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। देखो ये जो क्वेश्चन है प्रीवियस क्वेश्चन के जैसा ही है, लेकिन ये और भी सिंपल। प्रीवियस क्वेश्चन में कुछ लाना था हमें, यहाँ पर कुछ भी नहीं करना, जस्ट हमें क्या करना है, इसको कन्वर्ट कर लेना है कॉस में, इसको कन्वर्ट कर लेना है साइन में। आप लोग सिंपली कर सकते हैं। यहाँ पर क्या कर सकते हैं हम लोग, cos theta minus sine theta, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, one into cos theta simply minus one into sine theta, ऐसा कर सकते हैं। अब देखो कॉस में ही चाहिए हमें, कॉस में चाहिए तो यहाँ भी कॉस आना चाहिए, यहाँ भी, यहाँ पर साइन आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर cos, cos alpha cos theta and sine alpha sine theta ऐसा आएगा तो हम इसमें कन्वर्ट कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग क्या लेट कर सकते हैं, वन इक्वल्स टू लेट कर लिया हमने, one equals to r cos alpha and इस वन के लिए, इस वन के लिए क्या, one equals to r sine alpha, ठीक है, साइन अल्फा। अब क्या करते हैं, स्क्वायरिंग एंड एडिंग जैसा करते हैं, तो ये क्या आ जाएगा, one square plus one square this is equals to r square, cos square alpha plus sine square alpha, ये तो वन आ जाएगा। तो यहाँ से आर का वैल्यू क्या मिल जाएगा हमें, रूट टू। आर का वैल्यू क्या मिल गया, रूट टू। अब देखो आर का वैल्यू जब रूट टू मिल गया तो यहाँ पर हम लोग क्या पुट कर सकते हैं, इस वन के प्लेस पर, इस वन के प्लेस पर हम लोग किससे रिप्लेस कर सकते हैं, रूट टू कॉस अल्फा। देखो यहाँ पर हम लोग कर सकते हैं, यहाँ पे कर लेते हैं साइड में, root two cos, cos alpha cos theta cos theta minus इस वन के लिए क्या, r sine alpha that is root two sine alpha, Root two sine alpha sine theta ऐसा आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से रूट टू अगर कॉमन ले लें तो क्या मिल जाएगा, cos alpha cos theta minus sine alpha sine theta, ठीक है। अब देखो ये किस फॉर्म फॉर्मेट में कन्वर्ट हो गया, यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं कि रूट टू ये फॉर्मूला किसका है, कॉस अल्फा प्लस थीटा का, cos alpha plus theta that is theta plus alpha भी लिख सकते हैं, थीटा प्लस अल्फा। अब देखो अल्फा का वैल्यू यहाँ पर कैसे निकालें, तो इन दोनों को अगर डिवाइड कर देते हैं, ये इक्वेशन वन है एंड ये इक्वेशन टू है, इन दोनों को अगर डिवाइड कर देते हैं तो क्या मिल जाता है, साइन बाय साइन बाय यहाँ पर क्या, sine by cos that is tan, तो हमें मिल जाएगा tan alpha this is equal to one by one that is one. Alpha का वैल्यू क्या मिल गया, पाई बाई फोर, ये मिल जाएगा अल्फा का वैल्यू, ठीक है। Tan alpha equals to one that implies alpha equals to pi by four. तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं इसको this is equals to root two cos theta plus alpha के प्लेस पर पाई बाई फोर से रिप्लेस कर देंगे, और ये कन्वर्ट हो चुका है इस फॉर्मेट में। देखो आर कॉस, यहाँ आर के प्लेस पर रूट टू है एंड कॉस है एंड थीटा है, थीटा यहाँ भी है, प्लस अल्फा के प्लेस पर क्या है, प्लस पाई बाई फोर, ठीक है। तो ऐसे ही आप लोगों को इसको भी करना है, ठीक है। इसको किसमें करना है, साइन में कन्वर्ट करना है। साइन में कन्वर्ट करने के लिए इसको क्या लेट करना होगा, इसको कॉस लेट करना होगा। एक साइन होता है, एक कॉस होता है, फिर एक कॉस होता है, एक साइन होता है। तो यहाँ पर रूट थ्री को क्या लेट करना होगा, cos alpha, that is R cos alpha, and यहाँ पर वन है तो वन को क्या लेट करना होगा, आर साइन अल्फा, एंड इस तरह से हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर बीटा आप लोग लेट कर लीजिए तो हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे कर लेना है। ये होमवर्क रहा, ये वाला क्वेश्चन होमवर्क रहा, एक तो मैंने करवा दिया, इसको करना है आप लोगों को, ये होमवर्क है। एंड चलते हैं अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ पर देखो अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है हमारे पास, find the maximum and minimum value of five cos theta plus twelve sine theta plus twelve, ठीक है, इस तरह से है। तो इसका हमें क्या मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू निकालना है, तो इसको भी सिमिलर सिमिलर वे में करना है। क्या करना है, या तो कॉस में कन्वर्ट कर लीजिए या तो साइन में कन्वर्ट कर लीजिए। क्यों क्यों करते हैं ऐसा, क्योंकि हम जानते हैं कि cos theta less than equals to one and greater than equals to minus one होता है। हम कॉस थीटा का साइन, हम कॉस थीटा का क्या जानते हैं, रेंज जानते हैं, या फिर साइन थीटा में अगर कन्वर्ट कर लें फिर भी हम लोग जानते हैं कि माइनस वन से लेकर वन के बीच में लाई करता है, कॉस थीटा हो या साइन थीटा। तो हम लोग क्या करते हैं, या तो इसको कॉस थीटा में कन्वर्ट कर लेंगे या तो इसको साइन थीटा में कन्वर्ट कर लेंगे और फिर सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलो कर लेते हैं इसको। सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, यहाँ पर क्या है, फाइव कॉस थीटा एक और कॉपी कर लेते हैं, प्लस ट्वेल्व साइन थीटा। इसके लिए हम लोग काम कर रहे हैं पहले, तो सबसे पहले फाइव को लेट कर लेते हैं, फाइव इक्वल्स टू क्या लेट कर लें, आर साइन थीटा लेट कर लेते हैं, आर साइन अल्फा लेट कर लेते हैं। यहाँ पर थीटा पहले से है तो हम लोग थीटा नहीं है लेट कर सकते, ठीक है, क्योंकि कंफ्यूजन हो जाएगा। R sine alpha and twelve equals to R cos alpha, ऐसा हमने लेट कर लिया। अब देखो स्क्वायरिंग एंड एडिंग करना है, सारे केस में ऐसे ही करना है, स्क्वायरिंग एंड एडिंग करना है। तो यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा, Five square plus twelve square this is equals to r square and sine square alpha plus cos square alpha इसके साथ आएगा, आर स्क्वायर के साथ मल्टीप्लीकेशन में वो तो वन हो जाएगा, उसको हम लोग लिख नहीं रहे हैं। यहाँ पर देखो five square plus twelve square क्या होता है, वन सिक्सटी, कितना होता है, one sixty nine, that is thirteen का स्क्वायर आएगा which is equals to r square. तो यहाँ से आर का वैल्यू हमें क्या मिल गया, थर्टीन मिल गया। आर का वैल्यू हमें क्या मिल गया, थर्टीन मिल गया। अब देखो इसको हम लोग रिप्लेस करेंगे, फाइव को रिप्लेस करेंगे किससे, आर साइन अल्फा से। यहाँ पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, r sine alpha cos theta plus twelve को रिप्लेस करेंगे किससे, ट्वेल्व को रिप्लेस करेंगे आर कॉस अल्फा से। तो यहाँ पर लिख लेंगे r cos alpha sine theta, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आर हम लोग कॉमन ले लेते हैं तो ये क्या आ जाएगा, sine alpha sine alpha cos theta plus cos alpha cos alpha sine theta, ठीक है। अब देखो ये एक फॉर्मूला बन गया, sine A cos B plus cos A sine B, सबसे बेसिक सा फॉर्मूला है, उसी का यूज हो रहा है बार बार। तो देखो यहाँ पर आर ये क्या आ जाएगा, sine sine alpha plus theta, ये मिल गया हमें। अब देखो आर के प्लेस पर हम लोग किससे रिप्लेस कर देंगे, आर इक्वल टू थर्टीन है तो thirteen sine alpha plus theta ऐसा आ जाएगा। अब देखो हमें क्या देख, हमें क्या निकालना था, मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू किसका, five cos theta plus twelve sine theta का। लेकिन अब देखो इसका थोड़ा सा मुश्किल लग रहा था, लेकिन इसको देखो तो हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि ये एक सिर्फ सिर्फ और सिर्फ साइन में कन्वर्ट हो गया। हम लोग क्या बोल सकते हैं अब, देखो हम लोग क्या बोल सकते हैं, इसको हटा दे थोड़ा सा। देखो यहाँ पर हम लोग क्या जानते हैं कि minus one less than equals to sine alpha plus theta ऐसा बोल सकते हैं, या फिर theta plus alpha this is less than equals to one के, ठीक है। ऐसा साइन का रेंज क्या होता है, माइनस वन से लेकर वन तक। तो यहाँ पर अगर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर देखो क्या चाहिए हमें, थर्टीन चाहिए, तो थर्टीन से अगर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या मिल जाएगा, minus thirteen less than equals to thirteen sine theta plus alpha this is less than equals to one, ठीक है। माइन क्या किया हमने, थर्टीन से मल्टीप्लाई कर दिया, सॉरी यहाँ पर वन नहीं, यहाँ पर थर्टीन आ जाएगा, थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो। अब देखो क्या करना है हमें, ये thirteen sine alpha plus theta ये क्या था, ये था इसका वैल्यू, इसका वैल्यू, लेकिन बीच में हमें क्या चाहिए, बीच में हमें क्या चाहिए, प्लस ट्वेल्व भी चाहिए। तो क्या करते हैं, इसमें प्लस ट्वेल्व कर लेते हैं, या फिर एक बार लिख लेते हैं minus thirteen less than equals to, इसके प्लेस पर हम लोग रिप्लेस कर लेते हैं अपना जो चाहिए, Five cos theta plus twelve sine theta, this is less than equal to thirteen, ठीक है। अब क्या कर लेते हैं हम, यहाँ पर ट्वेल्व ऐड करना होगा, बीच में ट्वेल्व ऐड करना है, इसका मतलब हम लोग तीनों ही प्लेस पर left side and right side भी ट्वेल्व ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या मिलेगा, minus thirteen plus twelve less than equals to five cos theta plus twelve sine theta plus twelve, यहाँ भी ट्वेल्व ऐड किया and thirteen plus twelve right side में भी ट्वेल्व ऐड कर दिया, ठीक है। अब देखो लेफ्ट साइड में क्या बच गया हमारे पास, minus thirteen plus twelve that is minus one less than equals to five cos theta cos theta plus twelve sine theta plus twelve, ठीक है, लेस देन इक्वल्स टू, अब देखो थर्टीन प्लस ट्वेल्व क्या मिलता है, ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ से देखो ये क्या मिल गया हमें, मिनिमम वैल्यू मिल गया। मिनिमम वैल्यू क्यों है, क्योंकि इसका जो वैल्यू होगा वो ग्रेटर देन और इक्वल टू माइनस थ्री है, मीन्स इसका minimum value sorry minus one, greater than equal to minus one है, तो मिनिमम वैल्यू क्या मिल गया, मीन वैल्यू, मीन वैल्यू हमें मिल गया minus one, and max value क्या मिल गया, max value this is equals to twenty five, ठीक है। तो देख लेना यहाँ पर मीन वैल्यू क्या आया, mean value, mean value equals to minus one and maximum value, maximum value this is equals to twenty five. ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देख लेना इसको। और ये इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है। देखो मेरे पास पुराने बुक है और नए बुक नहीं है, तो अगर आप लोगों के, के नए बुक में कुछ क्वेश्चंस ऐड हो रहे हैं, कुछ क्वेश्चंस ऐड हो रहे हैं जो कि आप लोग से नहीं बन पा रहे हैं, या फिर वैसे भी आप लोग मुझे सेंड कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में भी भेज सकते हैं, मैं उनका वीडियो बनाकर भी दूंगा आप लोगों को, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको देख लेना बहुत अच्छे से, एग्जाम में आ सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.